नमस्कार, Mutual Fund Helpline में आप सबका स्वागत है। मैं हूं पल्लवी नागपाल चेर। रिटायरमेंट के लिए तो सब प्लानिंग करते हैं। जी हाँ, निवेश की पूरी तैयारी जो होती है वो हमारी इसी के आसपास रहती है कि कैसे हमारा रिटायरमेंट बेहतर रहे। लेकिन रिटायरमेंट के बाद भी प्लानिंग की ज़रूरत होती है। जी हाँ, सही सुना आपने, रिटायरमेंट के बाद जो प्लानिंग की जाती है वो इसीलिए की जाती है कि बाकी की ज़िंदगी आराम से कट जाए। आप अपने बच्चों के लिए, पोतों के लिए, पोतियों के लिए भी कुछ ज़रूर छोड़ कर जाएँ। तो कैसे ये प्लानिंग करनी चाहिए, क्या निवेश की रणनीति होनी चाहिए, इस पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ खास मेहमान जुड़ रहे हैं। हमारे साथ investment और टैक्स एक्सपर्ट बलवंत जैन जुड़ रहे हैं। बलवंत जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
तो चर्चा की शुरुआत करेंगे, लेकिन उससे पहले अपने दर्शकों को बता दें कि अगर वो भी इस शो का हिस्सा बनना चाहते हैं तो तरीका बेहद आसान है। ट्विटर और Facebook पर इस वक्त हमारा ये शो लाइव है। आप चाहें तो वहां पर कमेंट सेक्शन में जाकर अपने सवाल हमसे भेज सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि अगले आधे घंटे में ज़्यादा से ज़्यादा सवालों का जवाब हम भी दें। तो बलवंत जी, चर्चा की शुरुआत करते हैं। जैसा कि बोला कि रिटायरमेंट के बाद जो होती है एक विशेष रणनीति चाहिए होती है निवेश के लिए, तो क्या आप सलाह देंगे, कैसी होनी चाहिए ये रणनीति?
जैसे आपने बताया कि आपको जब अर्निंग फेज होता है तभी आप प्लानिंग करते हैं, वैसी की वैसी प्लानिंग आपको रिटायरमेंट के बाद में भी ज़रूरी है। परंतु जो नज़रिया है वो रिटायरमेंट के बाद में जो प्लानिंग करनी है उसमें फ़र्क आ जाता है, क्योंकि आपकी जो रेगुलर इनकम है वो बंद हो जाती है, तो आपको रेगुलर हर महीने खर्चे के लिए कुछ न कुछ पैसा चाहिए। तो ये जो पोस्ट रिटायरमेंट आपको जो प्लानिंग करनी है उसमें आपको तीन चीज़ का ध्यान रखना है। एक तो सबसे पहली चीज़ है कि आपको पास में चूँकि रेगुलर इनकम नहीं है और आपकी उम्र हो गई है, तो आपको कोई भी मेडिकल इमरजेंसी वगैरह हो सकती है, तो आपको कुछ थोड़ी बहुत लिक्विडिटी रखनी चाहिए। मतलब कभी कभी भी कोई भी मेडिकल इमरजेंसी और अचानक ज़रूरत पड़े तो या तो आपके पास सेविंग बैंक में पैसा हो या आप पैसा कोई लिक्विड ऐसे लिक्विड फंड में रखें जहां इंस्टेंट रिडेम्पशन आपके सेविंग बैंक अकाउंट में जमा हो जाता है। तो ये तो हो गया आपका लिक्विडिटी का पोर्शन, क्योंकि हो सकता है आपके पास मेडिक्लेम पॉलिसी हो और हॉस्पिटल आपका कैशलेस एक्सेप्ट नहीं करे, आपके पास में क्रेडिट कार्ड हो परंतु हॉस्पिटल एक्सेप्ट नहीं करे, नॉर्मली क्रेडिट कार्ड होता है तो आपको सहूलियत रहती है। दूसरा जो पोर्शन है वो रेगुलर इनकम का, मतलब चूंकि आपको हर महीने सैलरी आनी या इनकम आनी बंद हो जाती है, तो आपको प्लानिंग करनी चाहिए कि आपको इनकम कहीं ना कहीं से रेगुलर मिले, तो आपके investment आपको उस हिसाब से करना है। तीसरा जो भाग है अभी जैसे मेडिकल में इतना ट्रीटमेंट में इम्प्रूवमेंट हो गया है कि लोगों की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो बढ़ गई है। तो पहले लोग जितना रिटायरमेंट के बाद में जीते थे उससे अब ज़्यादा जीने लग गए हैं। तो वो ये जो रिटायरमेंट के बाद में ज़्यादा जीने की रिस्क बढ़ गई है। तो आपका जो रिटायरमेंट का पैसा इकट्ठा करने का तो जो समय है वो सीमित है, वो सेम है, परंतु रिटायरमेंट के बाद का समय बढ़ गया है। तो ऐसे पीरियड में आपको investment इस तरीके से करना है जिससे आपका जो पैसा है, जो कॉर्पस है, वो बढ़े ही, बढ़ना भी चाहिए। मतलब जैसे आप रेगुलर इनकम वाला जो investment करेंगे वो आपका फिक्स इंटरेस्ट या फिक्स इनकम वाला करेंगे। तो इसके लिए आपको ऐसे प्रोडक्ट में इन्वेस्ट करना चाहिए जिसमें आपका इन्फ्लेशन और टैक्स निकालने के बाद में भी आपकी जो कॉर्पस है वो बढ़ती है। तो इसके लिए सिर्फ एक इक्विटी इक्विटी ही ऑप्शन है, आपको इक्विटी में इन्वेस्ट करना चाहिए। पर मैं पल्लवी ऐसा है कि डायरेक्ट इक्विटी investment करने के लिए नहीं बोलूँगा, क्योंकि ये फुल टाइम जॉब है और हर एक की एक्सपर्टीज नहीं है इसमें। तो आप अपना जो पैसा है वो आप थोड़ा बहुत पैसा mutual fund में भी डाल दीजिए। और चूंकि ये रिटायरमेंट का पैसा है और जैसे मैं बता रहा हूँ कि आपका लंबा जीने की संभावना बढ़ गई है, तो बाकी गोल जैसे आपके वन पोस्ट गोल है, मतलब आप पहुंच गए और आपका गोल है, यह गोल है वो पंद्रह साल तक चलता है, तो आप इक्विटी में पैसा डाल सकते हैं और ज़्यादा रिस्क नहीं ले सकते आप अपने पैसे के साथ में। तो उस मेरे हिसाब से जो हाइब्रिड, एग्रेसिव हाइब्रिड फंड जिनको पहले बैलेंस फंड बोलते थे, उसमें पैसा डाल सकते हैं, जिसमें कि आपका इक्विटी पोर्शन जो है।
बिल्कुल। बिल्कुल यही मैं आपसे जानना चाह रही थी कि हाइब्रिड फंड्स का जैसा कि आपने जिक्र किया, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनकी पेंशन जो होती है वो तो चूंकि अब मिलती नहीं है। अक्सर हमने देखा है कि अब सरकारी नौकरी में भी पेंशन नहीं होती है, या अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें वहाँ तो पेंशन है ही नहीं।
आवाज़ बढ़ाओ, आवाज़ बढ़ाओ।
तो लेकिन अगर जिनके पास पेंशन नहीं है तो उनको क्या करना चाहिए कि उनको जो है कुछ कुछ पैसा जो है हर महीने मिलता रहे?
हाँ, जैसे मैं बताया ना, जैसे तीन आपको बताया कि तीन आपको दृष्टिकोण से आपका रिटायरमेंट का प्लानिंग करना चाहिए। तो जैसे किसी को अगर पेंशन नहीं मिलती है तो उनको कम से कम इत, इतना पैसा जरूर इन्वेस्ट करना चाहिए <clears throat> जिससे उनको हर महीने या हर क्वार्टरली रेगुलर इनकम मिलती जाए। तो इसके लिए जैसे सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम है जिसमें 8.7 परसेंट है। दूसरी जैसे आपकी प्रधानमंत्री वय वंदना योजना है जिसमें आठ परसेंट है। और तीसरी जो प्रोडक्ट है जो पोस्ट ऑफिस मंथली इनकम है जिसमें 7.7 परसेंट का इंटरेस्ट मिलता है। तो अगर आपका इस तीन में जैसे पहला वाला प्रोडक्ट है उसमें पंद्रह कर सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में नौ लाख कर सकते हैं और ये प्रधानमंत्री वय वंदना योजना उसमें भी पंद्रह लाख कर सकते हैं। परंतु अगर उससे भी अगर आपकी मंथली इनकम जितनी चाहिए वो नहीं हो पाती है तो आप जो कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड है उसमें डाल सकते हैं पैसा, जिसमें पंद्रह परसेंट तक इक्विटी रहती है और बाकी डेट रहता है, और पंद्रह परसेंट इक्विटी की वजह से आपका रिटर्न थोड़ा अच्छा आने का चांस है। परंतु एक बात मैं पल्लवी कहना चाहूँगा कि जो कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड है उसमें कोई रेट ऑफ रिटर्न की गारंटी नहीं है। अगर कोई ऐसा समय हो गया जिसमें डेट मार्केट भी परफॉर्म नहीं किया और इक्विटी मार्केट भी परफॉर्म नहीं किया तो आपके रेट ऑफ रिटर्न थोड़े कम हो सकते हैं।
जी बिल्कुल, तो इस चीज़ का आपको खैर खास ख्याल रखना होगा। लेकिन बलवंत जी, बहुत से ऐसे लोग होते हैं जिन्हें पीएफ में पैसा जो होता है वो इकट्ठा एकमुश्त मिलता है, तो उनको आप क्या सलाह देंगे, उस पैसे को वो कैसे निवेश करें कि जिससे जो है कुछ रेगुलर इनकम आ जाए और उनको आगे जाके फ़ायदा भी हो, रिटर्न भी अच्छा मिल जाए?
हाँ, जो जिनको पेंशन नहीं मिलती है उनको, उनका जिनका पीएफ का पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है उसका जवाब डिपेंड करेगा कि आपके पास में और कोई दूसरा रेगुलर इनकम का सोर्स है या नहीं है। जैसे किसी के पास में एक्स्ट्रा हाउस प्रॉपर्टी है जिसको आपने रेंट पे दे के रखा है तो वो आपकी इनकम आ जाती है, या आपने कहीं और इन्वेस्ट करके रखा है रेगुलर इनकम आती है। पर मान लेते हैं कि आपके पास में कोई रेगुलर इनकम नहीं है और जो जो आपको इनकम जनरेट करनी है वो पीएफ से ही, प्रोविडेंट फंड का जो पैसा है उससे ही करनी है। तो पहले जैसे मैंने बताया ये जो तीन प्रोडक्ट है आपके, प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, पोस्ट ऑफिस मंथली स्कीम और सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम, उसमें पैसा डाल दीजिए। और अगर कम पड़ता है आपको मंथली रिक्वायरमेंट में तो जैसे कंजर्वेटिव हाइब्रिड फंड में डाल दीजिए। इसके अलावा जो पैसा बचता है, चूंकि आप रिस्क नहीं ले सकते और आपको लंबा जीने की संभावना है तो आपको थोड़ी थोड़ी बहुत रिस्क लेनी पड़ेगी, तो इसके लिए जो hybrid aggressive hybrid equity fund उसमें डाल सकते हो। उसमें फ़ायदा क्या है कि ये गिने जाते हैं इक्विटी फंड, परंतु इसमें पैंसठ परसेंट मिनिमम पैंसठ परसेंट इक्विटी रहती है और मैक्सिमम पैंतीस परसेंट जो है वो डेट फंड रहता है। तो जो असेट एलोकेशन है वो बराबर हो जाता है और रिटर्न जो मार्केट की वॉलेटिलिटी है वो भी कम पड़ती है। तो मतलब आपको टैक्स का बेनिफिट भी मिलता है और अगर जैसे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है तो उसमें बाकी इक्विटी प्रोडक्ट के मिला के आपको एक लाख रुपए तक का बेसिक एग्जम्पशन है और उसके ऊपर दस परसेंट टैक्स लगता है। जो दूसरे प्रोडक्ट है उससे टैक्स कम है, तो ये टैक्स फ्रेंडली प्रोडक्ट भी है।
बिल्कुल, तो पीएफ की रकम का आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं जैसा कि आपको बलवंत जी ने भी बताया। लेकिन अगर हम बात करते हैं बलवंत जी, इस उम्र में आके ना अक्सर हमने ये भी देखा है कि थोड़ा सा रिस्क लेने से लोग घबराते हैं, उन्हें लगता है कि पूरी उम्र का कमाया हुआ पैसा है, कहीं ऐसा ना हो कि इक्विटी में अगर हमने ज़्यादा लगा दिया तो किसी तरह का जोखिम जुड़ जाए। तो ऐसे में इक्विटी और अगर डेट की बात की जाए तो कितना जो है अनुपात होना चाहिए दोनों के बीच में?
देखिए पल्लवी, ये प्रश्न का जवाब है एकदम दो प्लस दो चार जैसा नहीं हो सकता, वो डिपेंड करता है कि क्या फैक्ट्स है। मतलब जो जो जिस जो रिटायर हो रहा है उसके पास में और कोई दूसरी इनकम है या उस उनकी रिस्क लेने की कैपेबिलिटी क्या है क्या है, इसके ऊपर इस डिपेंड करता है। परंतु जैसे एज ए थंब रूल अगर और कोई इनकम नहीं है तो 100 में से आपकी उम्र घटा दीजिए तो उतना पैसा आप अपना इक्विटी में डाल सकते हैं और बाकी जैसे डेट फंड में या जो डेट प्रोडक्ट्स हैं, मैंने जैसे बताया आपकी जो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम वगैरह या प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, उसमें जैसे आपको रिटर्न भी अच्छा मिलता है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में तो जैसे आपका आठ परसेंट है वो अगले दस साल के लिए फिक्स हो जाता है, और अभी जैसे इंटरेस्ट की रेट कम हो रही है तो मैं तो जो व्यक्ति रिस्क नहीं लेना चाहते उनको सजेस्ट करूंगा कि आप ये आठ परसेंट का जो पैसा है वो आप पंद्रह लाख रुपया लॉक कर दीजिए, मतलब आपको दस साल तक के लिए आठ परसेंट की गारंटी है इस प्रोडक्ट में।
जी। बिल्कुल, तो इस तरीके से जो है, खैर अगर आप जोखिम नहीं उठाना चाहते तो जैसा कि बलवंत जी ने बताया आपके लिए ऑप्शंस जो है वो भी अच्छे हैं। खैर इस बीच में हमारे साथ एक कॉलर भी जुड़ गए हैं, हमारे साथ पुणे से जुड़े हैं दिलीप जी। दिलीप जी बहुत बहुत स्वागत है आपका Zee Business पर।
ओके। हेलो।
जी दिलीप जी, अपना सवाल पूछिए।
हाँ। मैडम मैं रिटायर हुआ हूँ। हेलो।
जी जी दिलीप जी, हम आपको सुन पा रहे हैं, आप अपना सवाल पूछिए।
हेलो। हाँ, मैं सीनियर सिटीज़न हूँ और मैंने मेरा आ, जो पेंशन का पैसा है वो सेविंग स्कीम में डाला है पंद्रह लाख रुपए और उसमें I am getting eight point six interest.
बिल्कुल।
तो उसमें और कोई बेहतर कोई सुझाव है क्या?
जी बिल्कुल, तो बलवंत जी जैसा कि अभी हम जिक्र भी कर रहे थे, सीनियर सिटीजन पेंशन स्कीम में इन्होंने अपना पंद्रह लाख रुपया निवेश भी किया हुआ है। अब ये जानना चाहते हैं कि स्कीम से बेहतर उन्हें कुछ और विकल्प आप सुझा सकते हैं?
देखिए Pallavi, senior citizen pension scheme कोई स्कीम नहीं है। उन्होंने मेरे मुझे लगता है उन्होंने जो पंद्रह लाख बता रहे हैं वो सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम में डाला है पैसा, जिसमें आठ पॉइंट सात परसेंट ब्याज मिलता है। अगर ये रिस्क नहीं लेना चाहते तो इससे बेहतर और कोई प्रोडक्ट नहीं है जिसमें आपको फिक्स रिटर्न मिले। अगर थोड़ी बहुत रिस्क लेना चाहते हैं तो जैसे मैंने बताया कंजर्वेटिव जो हाइब्रिड फंड है उसमें डालें जिसमें पंद्रह परसेंट तक इक्विटी का investment होता है, तो जो इस इक्विटी का छोंका लगने से जो है वो ओवरऑल आपका जो रिटर्न है वो थोड़ा बढ़ जाता है। परंतु अगर रिस्क नहीं ले सकते और पैसा और डालना है तो जैसे प्रधानमंत्री वय वंदना योजना है जिसमें मैंने अभी बताया कि आपको दस साल के लिए आठ परसेंट फिक्स रिटर्न मिलता है, तो आपको वहाँ लॉक कर देना चाहिए।
तो बिल्कुल, अगर आप ज़्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं तो आपके लिए बेहतर है कि प्रधानमंत्री वय वंदना योजना, जैसा कि बलवंत जी ने भी जिक्र किया, आप उसमें निवेश कर सकते हैं। खैर, हम बात कर रहे थे बलवंत जी, जैसे अपनी चर्चा में आगे बात करते हैं, डेट इक्विटी की तो बात हो गई, लेकिन अगर हम असेट एलोकेशन की बात करें तो असेट एलोकेशन कैसा होना चाहिए, और ख़ास तौर पर तब जब एक व्यक्ति रिटायर हो चुका है?
देखिए पल्लवी, अगर कोई व्यक्ति रिटायर हो गया है तो नॉर्मली उसके बाकी सब गोल वगैरह कंप्लीट हो गए होंगे। जैसे कि अगर शादी ब्याह के लिए कोई गोल्ड, एक गोल्ड जैसे इकट्ठा किया है तो वो कंज्यूम हो गया होगा। और रिटायरमेंट के बाद में व्यक्ति को उस असेट में ही पैसा डालना चाहिए जिसमें वो उसको इनकम आने का गुंजाइश है। तो मुझे लगता है कि आपको ब्रॉडली जैसे गोल्ड है, गोल्ड का कोई ज़्यादा यूज नहीं है, आपकी सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी है, बच्चों की शादी अगर हो गई है तो गोल्ड में investment करने का ज़रूरत नहीं है। रियल एस्टेट का investment में बहुत सारे कारण है जिसके लिए एडवाइज नहीं करूंगा। तो आपको जो डेट और इक्विटी है उसमें डालना चाहिए। और चूंकि उम्र हो गई है आपकी, आप रिस्क नहीं ले पाएंगे, तो जैसे पहले आप कंसीडर कर दीजिए आपका लिक्विडिटी का रिक्वायरमेंट है, मंथली इनकम का रिक्वायरमेंट है, उसके बाद जो पैसा बचता है वो आप जहाँ पे पैसा आपका ग्रो हो वहाँ पे डाल दीजिए। और उसके लिए जैसे बैलेंस फंड है, जो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है, उसमें डाल दीजिए। और पल्लवी, मैं एक बात बताना चाहूँगा कि चूँकि रिटायरमेंट का गोल लंबा गोल होता है, पंद्रह साल कम से कम चलता है नॉर्मली, तो जो रिटर्न आने की गुंजाइश है वो ज़्यादा है। और अगर आप पिछले पाँच साल का लार्ज कैप का और एग्रेसिव हाइब्रिड फंड का रिटर्न देखें तो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड का रिटर्न ज़्यादा आया है लार्ज कैप से, जिसमें आपकी जो वॉलेटिलिटी है कम है और आपकी रिस्क भी कम है, मतलब आपके लॉस होने की गुंजाइश भी कम है। तो सीनियर सिटीजन के लिए जो पैसा ग्रो करना, ग्रोथ के लिए जो है वो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड मेरे हिसाब से सब, सबसे बढ़िया ऑप्शन है।
तो अग्रेसिव हाइब्रिड फंड्स जो हैं, अगर आप उनमें निवेश करते हैं तो जैसा कि बलवंत जी भी आपको सलाह दे रहे हैं वो आपके लिए बेहतर रहेगा। और चर्चा में हमारे साथ बलवंत जैन जी भी बने हुए हैं। तो बलवंत जी, जैसा कि जिक्र कर रहे थे ब्रेक से पहले भी कि कौन कौन कई ऐसे भी लक्ष्य होते हैं ना जो रिटायरमेंट के बाद आते हैं और उनके लिए भी हमें निवेश करना होता है। और ख़ास तौर पर इस उम्र के पड़ाव में आकर व्यक्ति को ये लगता है कि अब परिवार को अब तक तो इतना समय दे नहीं पाए थे, तो क्यों ना कुछ फुर्सत के पल जो है वो बिताए जाएँ, छुट्टियाँ मनाई जाएँ। तो वेकेशंस के लिए कैसे प्लानिंग करनी चाहिए?
देखिए ऐसा है पल्लवी की जो रिटायरमेंट के बाद में आपने जैसे सही बताया कि बाकी की ज़िंदगी तो भाग दौड़ में चली गई, समय आपको मिला नहीं बिताने को, तो जो रिटायरमेंट के बाद में जो आपको घूमने फिरने की जो प्लानिंग करनी है तो उसके लिए अगर आपको पैसा इन्वेस्ट करना है तो मेरे हिसाब से आपको लिक्विड फंड में ही पैसा डालना चाहिए। परंतु जैसे मैंने बताया कि आप एग्रेसिव हाइब्रिड फंड में पैसा डाल डाल दीजिए और आपको जब घूमने जाना है उसके हिसाब से उसको भी आप जैसे बताया मैंने जो खर्चा करना है आपको, तो खर्चा जो करना है वो आपको देखना है कि at any given point of time आपका जो investment फिक्स इनकम वाले प्रोडक्ट है उसमें ऐसा होना चाहिए कि कम से कम पाँच साल तक आपको रेगुलर इनकम वहाँ से आती रहे। तो और उसमें आप ये आपको जो वैकेशन वाला प्लान है वो भी आप उसमें ऐड कर सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो जो पैसा रेगुलर आता है उसमें सेव करके लिक्विड फंड में डाल दीजिए और जब आपको जाना है कहीं पे वैकेशन पे तो वो लिक्विड फंड का पैसा आप रिडीम कर सकते हैं।
बिल्कुल, लिक्विड फंड को आप चुन सकते हैं अगर आप वेकेशंस की तैयारी कर रहे हैं। खैर, एक लक्ष्य और भी रहता है व्यक्ति का इस उम्र के पड़ाव में आके, क्योंकि वो बच्चों के लिए सब कुछ कर चुका होता है। बच्चों की शादी भी अधिकतर हमने देखा है कि इस उम्र तक आते आते हो जाती है, बच्चे पूरी तरह से सेटल होते हैं। तो अब वक्त होता है पोते पोतियों के साथ खेलने का, तो उनके लिए भी व्यक्ति सोचता है कि क्यों ना मैं इनके लिए भी कुछ ना कुछ छोड़ के जाऊँ, इनके लिए कुछ फंड इकट्ठा कर लिया जाए। तो ऐसे में क्या रणनीति होनी चाहिए निवेश की?
नहीं, ये पल्लवी आपने सही बात बोली। जैसे कहते हैं ना कि मूलधन से ब्याज ज़्यादा प्यारा होता है, तो बेटे बेटियों से जो पोते पोती नाते नाती वो ज़्यादा प्यारे होते हैं और हर एक के मन में होता है कि उनके लिए भी कुछ छोड़ के जाना चाहिए। तो अगर आपको पोते पोतियों के लिए कुछ छोड़ना है तो ज़रूरी नहीं कि आप वही प्रोडक्ट में पैसा डालें जिसमें चाइल्ड नाम हो, या रिटायरमेंट के लिए पैसा डालना है तो रिटायरमेंट नाम हो, तो वो ऐसी प्रोडक्ट चूज करने की ज़रूरत नहीं है। और चूंकि पोते के लिए पैसा आप दे रहे हैं, लंबे समय तक उसको पोते को ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो आप स्मॉल कैप फंड में डाल सकते हैं, जैसे H D F C small cap fund जैसा है उस फंड में डाल सकते हैं। और एक बात मैं कहना चाहूँगा कि सब mutual fund इन्वेस्टर्स को आप कोई भी फंड में इन्वेस्ट करें, आप कम से कम साल साल में एक बार अपने फंड का परफॉर्मेंस का रिव्यू जरूर करें। आपको अपना investment तो mutual fund में ही रखना है इक्विटी में, परंतु अगर आपका फंड अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है तो आप उसको शिफ्ट कर दीजिए। मतलब ऐसा नहीं कि आपने एक बार एक फंड में डाल दिया तो आपको उस, लग, उस उसी फंड में लगे बने रहना है। तो आप ये रिव्यू जरूर कर दीजिए, करते रहिएगा।
तो बिल्कुल अपने पोर्टफोलियो को जो है रिव्यू ज़रूर करते रहिएगा, क्योंकि ऐसा ना हो कि जमा जमा आपने जो पूंजी इकट्ठी की है उसमें आपको नुकसान उठाना पड़े, इसलिए साल में एक बार अपने पोर्टफोलियो को रिव्यू ज़रूर करें। खैर बलवंत जी, एक सवाल और शामिल कर लेते हैं जो हमारे पास ईमेल के जरिए आया हुआ है, लेफ्टिनेंट कर्नल राम बहादुर का। इन ये बताते हैं कि इन्होंने mutual funds में 9 लाख रुपए का निवेश किया हुआ है। रिलायंस मल्टी कैप में दो साल में इन्होंने साढ़े छः लाख रुपए का निवेश किया और साथ ही रिलायंस टैक्स सेवर में भी दो साल में इन्होंने करीब ढाई लाख रुपए का निवेश किया। ये बताते हैं कि इनकी उम्र जो है तिरसठ साल है और ये अगले सात साल तक और निवेश करना चाहते हैं। तो किन फंड्स में निवेश करें या इन्हीं फंड्स में बने रहना चाहिए?
देखिए पल्लवी, ऐसा है कि जो रिलायंस का मल्टी कैप फंड है वो बराबर परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो उसको ये इमीडिएटली शिफ्ट कर सकते हैं मेरे एसेट इंडिया इक्विटी फंड में। और दूसरा जो कह रहे हैं रिलायंस का टैक्स सेवर फंड है, उसमें टैक्स सेवर फंड में क्या है, लॉक इन पीरियड रहता है, तीन साल तक लॉक है, तो अभी दो साल हुए तो एक साल तक ये पैसा नहीं निकाल सकते, परंतु जैसे तीन साल पूरे हो जाए तो वो पैसा निकाल दें। और चूंकि सात साल का इनका investment होरिजन है, एक साल निकल जाएगा, छः साल है, तो मैं उनको कहूँगा कि जो आईसीआईसीआई का इक्विटी एंड डेट फंड है, जो एग्रेसिव हाइब्रिड फंड है, उसमें इन्वेस्ट करते हैं, वो जो फंड है उसकी परफॉर्मेंस अच्छी चल रही है।
बिल्कुल, तो ऐसे ऐसे इक्विटी एंड डेट फंड का भी आप चुनाव कर सकते हैं, ये फंड भी आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। खैर बलवंत जी, अब वक्त आ चला है कि हम आपके आप फेवरेट फंड्स जाने जिनमें निवेश करके हमारे निवेश दर्शक जो है वो अच्छा रिटर्न हासिल कर सकते हैं, तो कौन-कौन से फंड्स जो हैं वो आप रेकमेंड करेंगे?
हाँ, देखिए मैंने जो मेरी पसंदीदा फंड है उनको तीन कैटेगरी में डिवाइड किया है। पहली जो कैटेगरी है वो लॉन्ग टर्म में स्मॉल कैप फंड है, उसमें H D F C small cap fund आता है। उसी लॉन्ग टर्म में दूसरा जो मिड कैप है वो L N T mid cap fund मैंने सेलेक्ट किया है। ये जो दोनों फंड है वो जिनका investment का होरिजन दस साल से ऊपर है उस, उस वो डाल सकते हैं। और दूसरा कैटेगरी है इसके नीचे वाला कैटेगरी सात साल से दस साल का, उसमें मेरा जो फेवरेट है वो आईसीआईसीआई का ब्लू चिप फंड है। और जिनका investment का होरिजन पाँच से सात साल है तो वो आईसीआईसीआई का जो इक्विटी एंड डेट फंड जो बैलेंस फंड है उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। मेरा सजेशन है कि जिनकी अवधि जो investment होरिजन पाँच साल से कम है वो इक्विटी में, इक्विटी mutual fund में इन्वेस्ट नहीं करें, क्योंकि उसमें आपका जो आपके मूलधन है उसका भी नुकसान होने का चांस है। परंतु जैसे जैसे आपका investment होरिजन बढ़ता जाता है वैसे वैसे इक्विटी में जो आपका investment है वो सेफ होते, होता जाता है। मतलब जो उसमें आपके जो लॉस होने की या नेगेटिव रिटर्न आने की जो संभावना है वो एकदम कम हो जाती है। मतलब अगर आप सात साल तक इन्वेस्ट कर किया है लगातार इक्विटी फंड में तो आपकी जो नेगेटिव रिटर्न आने की उसकी प्रोबेबिलिटी जीरो हो जाती है। मतलब आपको पैसा कमाई कुछ ना कुछ तो होगी ही। तो यह बात जरूर आप ध्यान रखें। मगर आपका investment होरिजन कम है, मतलब जैसे मैं बताना चाहूँगा पल्लवी की जो एफडी है वो छोटे शॉर्ट टर्म के लिए सेफ है पर लॉन्ग टर्म के लिए रिस्की है, क्योंकि लॉन्ग टर्म में आपका जो इन्फ्लेशन और टैक्स की वजह से नुकसान हो जाता है।
जी।
ऐसे ही इक्विटी शॉर्ट टर्म में रिस्की है वॉलेटिलिटी की वजह से, परंतु लॉन्ग टर्म में सेफ है क्योंकि वो वॉलेटिलिटी इवन आउट हो जाती है लंबे पीरियड में।
बिल्कुल, तो इस चीज़ का आपको खास ख्याल रखना चाहिए कि अगर आप इक्विटी फंड्स को चुन रहे हैं तो आपका नज़रिया जो है निवेश का वो लंबे समय के लिए होना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया बलवंत जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे दर्शकों को ये बताने के लिए कि आखिरकार कैसे वो साठ की उम्र के बाद भी ठाठ भरी जिंदगी जी सकते हैं।
धन्यवाद।
तो आज की खास पेशकश में इतना ही।